नमस्कार मैं शिवानी भिहारे निज में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज के वीडियो में हम बात करेंगे अरारोट के वारे में विश्यो भर में कई प्रकार के कन पाया जाते हैं जिनमें औस दिये गुन होते हैं उन्ही में से एक अरारोट भी है इससे बनने वाले पाउडर का उप्योग कई प्रकार के पकवानों को बनाने में किया जाता है पोशक ततों से भरपूर होने के कारण इसे स्वास्त के लिए हाथ से भी काफी फायदे मन माना जाता है आज के वीडियो में इसके फायदे और नुकसान को विस्तार से जानेंगे अरारोट के उप्योग से इन्म्यून सिस्टम को बढ़ाया जा सकता है इसके पाउडर में मौजूद स्टार्च शरीर में फाइबर की तरह काम करता है इस वज़े से यह शरी की प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने में मदद कर सकता है अरारोट को पाचन सम्बंधी समस्याओं को कम करने में सहायक माना जाता है इसमें पाया जाने वाला स्टार्च, पेट, दर्द और कब्स की परिशानी से राहत दिला सकता है इलर्जी के खतरे को कम किया जा सकता है, सिलिएक रोग ग्लुटेन सम्बंधी विकार है जिसमें छोटी आथ में सूजन की समस्याओं होती है अरारोट के फायदे में डायवेटीज को नियंतरन करने में भी शामिल है दरसल अरारोट पाउडर में कम ग्लाइसेमिक इन्रेक्स होता है मतलव या शरीर में कार्वोहाइडर को तेजी से ग्लुकोज में नहीं बदलता है इसलिए इसे डायवेटीज के लिए अच्छा माना जाता है इसके अलावा अरारोट पाउडर में फाइबर की भी अच्छी मात्रा होती है जो डायवेटीज से बचाव करने में सहायक होता है अरारोट के इस्तेमाल से हिर्दे स्वास्त और बेहतर हो सकता है अरारोट में मौझूद फ्लेवोनोईट से हिर्दे समंधी समस्याओं से बचाव में मदद मिल सकती है साथ ही अरारोट पाउडर में पोटेशियम की अच्छी मात्रा होती है पोटेशियम उच्छ रग्त चाप को नियंत्रित करके हिर्दे रोग के खतरे जैसे की धमनियों से संबंधित हिर्दे रोग और हाच फैलियर से बचाव करता है अरारोट के उपयोग से बढ़ती चर्भी और मोचापे की समस्या को भी कम किया जा सकता है दरसल इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जिससे मोचापे कम करने में सहायक माना जाता है इसके अलावा अरारोच में प्रोटीन की भी अच्छी मात्रा होती है प्रोटीन और फाइबर दोनों पोशक ततो भूग को नियंत्रित करने में मदद करते हैं जिससे वजन को बढ़ने से रोकने में मदद मिलती है। अरारोच में विचामिन C की अच्छी मात्रा होती है यह विचामिन स्कीन को शुष्कता और बेजान होने से बचा सकता है। साथ ही यह उम्र की बढ़ती गती जूरिया और दाग धबो को कम करने में सहायक माना जाता है इतना ही नहीं विचामिन C, शूरी की हानिकारक पैरा बैगनी केरनों से बचाने और डैमेजड स्कीन सेल्स को रिपेर करने में भी सहायक हो सकता है इसके फायदे जाने के बाद अब हम इसके नुकसान के बाड़े में जानेंगे तो मैं आपको बता दू कि आम तोड़ पर अरारोट सुरक्षित माना जा सकता है लेकिन इसकी अधिक मात्रा हानिकारक हो सकती है एक रिसर्च के दोड़ान दो कोडियाई महलाओं में अरारोट जूस के सेवन के बाद विशाक्त हेपेटाइटिस यानि लीवर से समबंधित समस्या पाए गई इस समस्या के कारण महलाओं में उल्टी और पिलिया जैसे लक्षन देखे गए ऐसे में अरारोट के नुकसान से बचने के लिए इसका नियमित सेवन करने से पहले डॉक्टर से एक वार जरूर सलाह ले आज के वीडियो में बस इतना ही फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ और हम आशा करते हैं कि आरारोट से समबंधित हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आप किसी विशेबर हमसे कुछ और पूछना चाहते हैं तो हमें आपके सवालों के जवाब देने में खुशी होगी आप हमें अपना सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं धन्यवाद